अतीक हैमत का ये पूरा मामला अब सुप्रीम कोच पहुच चुका है और इसे बीच हमारे साथ याची का करता विश्वाल तिवारी हमारे साथ फोन लाइन के जरिये जुड़ चुके हैं हमारे साथ जुड़े आपका बहुत-बहुत स्वागत हैं आपसे मेरा पहला सवाल ये रहेगा कि माफिया जॉन अतीक हैमत की हत्या का ये पूरा मामला जुस तरह से अब सुप्रीम कोच पहुच चुका है आपने याची का दाहिल की है और इससे जुड़या क्या कुछ आपने मांगे सामने रखी हैं क्यूंकि आपने कहा है कि पुलीस कस्टिडी में जुस तरह से हत्या कर दी जाती है तो बेहत एहम ये अपने आप में ही ज्वानकारी हो जाती है और सवाल कहीं उठते हैं बिलकुल आपने सही कहा और ये याची का कोई अतीक या अश्रफ की हस्तिया तक सीमित नहीं है बलकि जो रूल ओफ लॉक का सिस्टम है उस पे जो प्रहार हुआ है उससे रिलेटेड ये याची का दायर की गई है और जैसा कि 183 एंकाउंटर बताए गए थे कि यूपी में अब तक 2017 से हो चुके हैं तो क्या वह है पूरी तरह गाइडलाइन के तहरत उनका पालन किया गया या कुछ एंकाउंटर फेक हैं तो उनकी जाच होनी चाहिए और ये जो याच का फाइल की गई है आपको याद हो कि याच का दार की गई है जिसमें कि वर्तवान में जो इंसिडेंट्स हुए उसका मुद्दा उठाया गया है तो पुलिस का स्टेटी में हत्या हो जाना या किसी वी तरह से जो माहौल बनता है तो उससे यह लगता है कि अपना जो जुडिशन सिस्टम है उसको वीकन किया जा रहा है जो की नहीं होना चाहिए तो उसमें यहीं मांग की गई है कि एक्पर्ट कमिटी कॉंस्टिट्यूट की जाए कि जितने भी एंकाउंटर्स हुए हैं सिंस 2017 उन सबकी इंक्वाइरी हो इंडिपेंडेंस इंक्वाइरी हो और उसको एहड़ेट किया जाए पॉर्म से तदपर हो जाती है कि अपरादियों को मुडवेड करके और एंकाउंटर में बताया जाता है कि वो मार गिराए गए एक तरफ पुलिस का स्टेडी में किसी हत्या हो रही है वहां पर पुलिस का कोई एक्शन नहीं होता फिर रीजन्स आते हैं कि हम फायर नहीं कर सकते थे और दूसरी के भी जान को खत्रा हो सकता था तो जो सारी चीजें हैं लेकिन जिस तरह से ड्रामेटिक तरीके से हुआ है तो जो जनता के मन में विश्वात होता है जुडी शरीका या किसी भी लौ के तहत होगा तो उसको बनाए रखने के लिए पूरी इंक्वाइरी एक जर सिर्फ सटाकर गोली मार दी जाती है जब आप और हम दिन की चहल कदमी के बाद सोनी की तैयारी कर रहे होते हैं तो ऐसी घटना घटती है ऐसी चुकाने वाली खबर सामने आती है तो सवाल कई उठते हैं लेकिन आपने ये जिक्र किया की इंडिपेंड़ंट कमेटी का गठन हो साथ ही रिटार्ड जस्टिस की निग्रानी में ये जौाँच की जए तो क्यों ही रिटार्ड जस्टिस का आपनी जिक्र किया है कानूनी जो पेचीदियां होती हैं वो ऐसी होती है कि उसको एक जो लीगल फीड में व्यत्ती रहा है और सुप्रीम कोट के रिटायर जास्टिस है वो उन चीज़ों को पकूबी जानते हैं, क्योंकि वो पूरे एक्स्पिरियन्स होते हैं, वकालत की हुई होती है, फिर उसके बाद हाई कोट में भी जज रही होते हैं, उसके बाद Supreme Court of India की चेर्मेंशिप में ये कमेटी का गठन हो